Hey guys, welcome to Study Net. आज हम बात करेंगे डेफिनेशन ऑफ economics की, जो कि Adam Smith ने दी थी, जिन्हें फादर ऑफ economics भी कहा जाता है। सो, अगर आपसे किसी भी एग्जाम्स में ये डेफिनेशन ऑफ economics पूछी जाती है तो आप Adam Smith की डेफिनेशन को वहाँ पे कोट कर सकते हो। सो डेफिनेशन ऑफ economics जानने से पहले हम जानते हैं कि ये जो economics टर्म है ये कहाँ से ड्राइव हुआ है। तो ये जो economics टर्म है ये ड्राइव हुआ है एंशिएंट ग्रीक वर्ड oikonomia से, जिसका मतलब होता है management of a household. जैसे कि अगर आपके पास मनी है, आपके पास वेल्थ है, तो आप उस वेल्थ को, उस मनी को कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हो, उसको कितना स्पेंड कर रहे हो, कितना खर्च कर रहे हो, आप उसको कितना सेव कर रहे हो, तो एक तरह से आप मैनेजमेंट जो कर रहे हो ना आप, आपकी वेल्थ का, तो एक तरह से वही है management of a household. और जो Adam Smith defined economics as the study of the nature and the causes of the generation of the wealth of the nation, यानी कि Adam Smith के अकॉर्डिंग जो economics है ना वो study ऑफ नेचर है और एक कॉज है, एक रीज़न है, एक कारण है किसी भी नेशन की वेल्थ जनरेट, जनरेट होने का। जैसे कि अगर हम इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात करें तो इंडिया में वेल्थ कहाँ कहाँ से आ रही है, जैसे कि कुछ वेल्थ एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर से आ रही है, कुछ इंडस्ट्रियल सेक्टर से जैसे मैन्युफैक्चरिंग से आ रही है, कुछ सर्विसेज सेक्टर, सेक्टर से आ रही है। और यदि आप किसी इंडिविजुअल की बात करो तो जैसे कि अगर किसी इंडिविजुअल की बात करें हम तो उसके पास पैसा कहाँ कहाँ से आ रहा है, जैसे कि अगर मान के चलो वो पार्ट टाइम कोई जॉब करता हो तो वहाँ से कुछ पैसा आ रहा है, उसकी कुछ सेविंग से जो पैसा आ रहा है, तो जो रीज़न है ना, जो कारण है, जो कॉजेज़ है, तो वो वही है economics. So Adam Smith define economics as the study of nature and the causes of the generation of wealth of nation. और जो economics जो वर्ड है वो ड्राइव कहाँ से हुआ है, oikonomia से, जिसका मतलब होता है management of a household. और अगर आपसे अब कभी भी किसी भी एग्जाम्स में ये डेफिनेशन ऑफ economics पूछी जाती है तो आप इस डेफिनेशन को वहाँ कोट कर सकते हो। So I hope you like this initiative. तो आप इस चैनल को Subscribe भी कर सकते हो और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हो। Thank you.